तो गांव के लोग तुरंत इकट्ठा हो गए। और गांव के में ऐसा नहीं होता है कि उसका मदद नहीं करेंगे, उसका नहीं करेंगे, उसका नहीं, सबका मदद किया जाता है। सभी लोग मिलजुल के अचानक किसी का घटना अगर हो जाता है गाइस तो तुरंत सबको मिल जाते हैं। देखिए किस तरह से वीडियो में इन लोग यहाँ सबको लगे हुए हैं गाइस, पूरा ध्यान से देखिए, थोड़ा आग लग गया, लग गया, लग गया, पूरा लग गया।
कहाँ जाऊँ एखन खाना पीना होल न धोवल न।
हेलो गाइस, नमस्कार, आप सभी को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। गाइस हमारे चैनल का नाम है Tiju Situ Babu vlog. और अभी सुबह हो चुका है, यानी सूरज की लाली भी आ चुकी है। अभी समय का साढ़े सात बज, बज रहा है गाइस, लेकिन आज भी तो मौसम ढका हुआ लग रहा है, यानी बादल बादल कुहासा छाया हुआ है। फिर हम अभी टहलने के लिए निकल चुके हैं खलिहान की ओर, क्योंकि खलिहान में हम लोग कल धान पिसाए थे तो वो धान यहीं पे रह गया है, रात होने के कारण नहीं पहुंचाए हैं घर, अभी इसको ले जाएंगे घर। तो गाइज उससे पहले चलिए हम दिखाते हैं कि इधर का खेत में क्या स्थिति है। तो गाइज देखिए ये सब रहा इधर हम लोग का इधर साइड का खेत। अब दिखाते हैं पानी खेत में किस तरह से क्यारी बनाकर पानी को निकाला जाता है। उसके बाद धान की फसल को काटा जाता है ताकि वो धान जो होता है पानी के साथ डूब न जाए। देखिए ये रहा क्यारी, जिसको बोलते हैं देहात में नाला, इसको डोंग बोलते हैं देहाती भाषा में, और इसको हिंदी में क्यारी बोलते हैं। गाइस देख सकते हैं इस तरह से आया है, मतलब अगला खेत से इसको यहाँ कनेक्ट किया गया है, वहाँ से पानी आता है, जैसे जैसे उतरते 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 इधर से आ रहा है, देख सकते हैं। और देखिए इधर गया, यहाँ पे देखिए पानी किस तरह से इसका लेयर जा रहा है, आराम से बह रहा है। देखिए थोड़ा थोड़ा भी आ रहा है, उतना पानी अभी नहीं है क्योंकि अभी तो पानी का मौसम नहीं है। ये सभी पानी है गाइस, स्रोत का पानी है, यानी जैसे जिसको बोलते हैं देहाती में जरक, उसी तरह का स्रोत है। और इस तरफ देखिए गया है, उधर भी नीचे तरफ चल गया और उधर से जाके फिर उधर नदी है, वहाँ नदी में जाकर मिल जाता है और फिर पानी चला जाता है। और इधर कुहासा के कारण उतनी अच्छी तरह से नहीं दिखाई दे रही है दूर तक। देखिए जंगल सब जो दिख थोड़ा थोड़ा दिखाई दे दे रहा है, यानी मालूम उतना नहीं आता है कि किस तरह का पेड़ पौधा है। और क्योंकि कुहासा से ढका हुआ है जिस कारण से क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है, नहीं तो अगर कुहासा नहीं रहता तो पूरा क्लीन दिखता, हरा भरा हरा भरा सुंदर झारखंड दिखता। जिस तरह से ये गाना है ना जिसका हाय रे हमर सोना झारखंड, उसी तरह से सोना मतलब सोना ही होता है गाइस, सोना का मतलब समझ सकते हैं, हरा भरा भी होता है। और झारखंड के हर क्षेत्र में हरा ही मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे पहाड़ी क्षेत्र होता है जिसके कारण से अच्छी तरह से हरा भरा होती है।
कोई माइंस एरिया में भी उस तरह होता है, लेकिन माइंस के एरिया में जहाँ जहाँ भी है वो जंगल साइड में ही है, तो इसलिए भी उधर भी है उसी तरह का। और गाइस उस तरफ रहा हम लोग का खलिहान, जो दिख रहे हैं दो गो ऊंचा ऊंचा दिख रहा है, यानी वो पुआल का डींग है, पुआल का ढेर किया गया है जिसको बोलते हैं। और वहाँ पे हम अभी जा रहे हैं और वहाँ वहीं पे मेरा साइकिल रखा हुआ है, उसी के माध्यम से धान को ले जाएंगे। और चलिए हम खलिहान तक चलते हैं। तो गाइस चलिए हम खलिहान तक चल कर दिखाते हैं वहाँ पे किस तरह का हम लोग का धान रखा गया है। अब हम पहुँच गए हैं खलिहान। ये रहा हम लोग का पुआल, देख सकते हैं ये। और इस तरफ जो दोनों है ये दूसरा आदमी का है, हम लोग का नहीं है। और वही उन लोग का ही खलिहान में हम लोग यहाँ पे धान को रखे थे, देख सकते हैं गाइस। ये रहा खलिहान और यहाँ पे हम लोग धान को ढक के रखे हैं क्योंकि कल नहीं नहीं ले जाने सके थे, रात हो गया था। ये इधर भी है और ये दोनों साइड है, यानी दो जगह पे इकट्ठा किया हुआ है। इसके अंदर में है धान, हम दिखा रहे हैं। हाँ ये रहा धान हम लोग का। और यहाँ और है, ऐसा बात नहीं कि इतना ही है, इधर पूरा है, पूरा है ये। और इसी से चावल निकाला जाता है। और इस तरफ भी है यहाँ अंदर में, तो इसको कुछ देर के बाद फिर इसको खोलेंगे और ले जाएंगे। देखिए इस तरह का है। और उस तरफ रहा मेरा साइकिल, देखिए ये सब में कितना मोटा मोटा स्पोक लगाया हुआ है। ये नहीं, इसमें सामान ढोने का ही है, यानी माल ढोने वाला है। देखिए आ, ये रिक्शा टायर इसको बोलते हैं। और हम लोग का फाइनली ख़त्म हो गया गाइस खेत का धान जितना भी हम लोग लगाए हुए थे, सारा धान कटिंग होकर सारा धान को थ्रेसर के माध्यम से उसका धान को झाड़ा गया है और घर भी पहुंचाए हैं बहुत। और एक खाली थोड़ा सा है, एक छोटा खेत का धान है जिसको उसको हम लोग आवड़ी निकालेंगे, यानी उसको हाथ से झाड़ेंगे मशीन के माध्यम से, और उसको थोड़ा बांध बांध कर रखेंगे, उसको घर में रखते हैं, यानी बरसात के दिन में खिलाने के लिए होता है। और पुआल जब होता है तो वो तो पानी में भीग जाता है ना, वो बाहर रहता है, उसको ढकते नहीं हैं हम लोग इधर, तो ढक के नहीं रखते हैं, जिस कारण से भीग जाता है। तो जिस समय हम लोग धान की रोपाई खेत में करते हैं उसी टाइम वहाँ से निकाल निकाल के देते हैं घर से पुआल आवड़ी सबको, और वही सब जानवर लोग खाता है, फिर उसका काम लेते हैं उन लोग से, क्योंकि जब वो आहार करेगा तब तो फिर काम देगा, अगर आहार नहीं करेगा तो काम कैसे कर पाएगा। इसलिए उस सबको थोड़ा अच्छी तरह से खिलाना पड़ता है। और देखिए उस सब से फिर देखिए खिलाने के बाद ऐसा होता है कि गोबर वोबर भी होता है, तो उसमें ज़मीन का जो उर्वरक शक्ति होता है उसकी क्षमता को बढ़ाता है और फसल अच्छी तरह से होता है, जिस कारण से गोबर का बहुत ही महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट होता है फसल के लिए, क्योंकि उसमें जो होता है गोबर से ज़मीन का जो स्तर है यानी सिंचाई करने का उसको अच्छी तरह से बनाए रखता है और ज़मीन का मिट्टी को हीट नहीं होने देता है, यानी गर्म नहीं होता है, उस अच्छी तरह से उसमें उपजाऊ होती है। और केचुआ भी आता है, क्योंकि केचुआ जिस ज़मीन में मिलता है ज़्यादा उस ज़मीन में उपजाऊ शक्ति ज़्यादा होती है, यानी जिस क्षेत्र में क्षेत्र क्षेत्र में यानी केचुआ खाद का भी उपयोग किया जाता है वैसे क्षेत्र में अच्छी तरह से भी धान होती है। ऐसी बात नहीं है कि नहीं होती है, क्योंकि केचुआ किसान का मदद करता है, यानी उसका मित्र होता है। जैसे जिस तरह से वो ज़मीन का मिट्टी को अंदर वाला मिट्टी को निकाल के फिर ऊपर मतलब फिल्टर करती है, इधर उधर इधर उधर करते रहती है और ज़मीन के मिट्टी को टाइट नहीं होने। धान का तो काम पूरा ख़त्म हो गया, अब इसके बाद फिर पुआल चढ़ाएंगे, वो मिलेगा खलियान पे। हम लोग माचा बनाते हैं, उस मचान में चढ़ाएंगे पुआल को, वह है। और अगले साल फिर मिलेंगे कि खेत में कि किस तरह से हम लोग धान की रोपाई करते हैं, कैसे बीन छींटते हैं, फिर उसके बाद कि किस तरह से रोपा जाता है, फिर फसल को किस तरह पानी पटाया जाता है और फसल को किस तरह से मतलब सारा करेक्ट एरिया जितना होती है सारा विधि विधान फिर अगला साल फिर मिलते हैं धान की फसल के साथ, क्योंकि अब तो ये साल भर का मौसम ख़त्म हो गया है गाइस। इसके बाद अगला साल फिर मिलते हैं वही अगस्त सितंबर में फिर। गाइस अब हम चल दिए हैं घर, लौट रहे हैं क्योंकि आए नहीं लोग, हम तो अकेले थे, इस वजह से कैसे लोड करते, जिस कारण खाली का साइकिल ला रहे हैं, देख सकते हैं ये रहा मेरा साइकिल, रोड पे ही है फ़िलहाल, पैदल जा रहे हैं गाइस। और ये देखिए कालीकरण रोड है हम लोग का, ये देखिए ये रहा कालीकरण रोड। और ये पेड़ है इमली का, इस पेड़ पे इमली भी फलता है, तो अभी इसका सीज़न नहीं है जिस कारण से ये फला नहीं है। और चलिए और दिखा। तो गाइस अभी हम लोग फ़िलहाल कुइयाँ के पास हैं और इसका जोड़ाई देखिए क्रैक कर गया है। और इस तरफ है मिस्त्री, पाइप को पकड़ के हैं।
मिस्त्री कैसा था? मिस्त्री हम थे।
हम लोग कुइयाँ में टूलू मशीन को उतार लगा रहे हैं, मतलब यहाँ पे देखिए उतारे हैं इस तरह से कुइयाँ के अंदर, और वहाँ पानी ले जाएंगे छत घर, पटाना है दीवार।
मशीन लगा रहे हैं कुआँ में।
और इस तरफ है आग, देखिए भोरसी में सेंक सेंक कर पाइप को कनेक्ट करते हैं ताकि मुलायम होगा। और ये रहा जॉइंटर, देखिए क्लिप इस तरह का है।
आज आज अभी हम दिखाने वाले हैं बहुत अजूबा चीज़ हम लोग का यहाँ हो गया है कि हम लोग के घर के बगल में, क्योंकि हम लोग धान ला रहे थे, उसके बाद कुछ ही क्षण बाद जैसे खाना वाना खाएं तो अचानक आवाज़ मतलब लोग किए कि किस तरह से क्या हुआ, तो लगा कि नहीं आग जला है गाइस। तो जैसे निकल गए तो देखें कि एक पुआल का ढेरी था, जिसमें जिस तरह से धान को निकाल के बाद निकालने के बाद पुआल का ढेरी होता है, उस ढेर में बच्चा लोग आग को जलाए थे और मतलब उसमें अचानक पूरा ज़ोर से पूरा भीषण आग फैल गई। और फैलने के बाद गाइस पूरा आदमी लोग इकट्ठा हो गए हैं, जिसके बाद वहाँ मौजूद था मशीन और मशीन लगाया हुआ था। तो गाइस जैसे ही आग फैल गया उसके बाद फिर गांव के लोग इकट्ठा हो गए और मशीन लगा हुआ था कुइयां में ही और पाइप भी उसका रोड तक आया हुआ था। तुरंत तुरंत जल्दी पाइप को खोलें और उसके बाद फिर आग को बुझाने के लिए सभी गांव के ग्रामीण लोग लग चुके हैं। और उसके बाद लगने के बाद उस आग को अच्छी तरह से बुझा पाएँ, लेकिन सौ परसेंट में करीबन थर्टी परसेंट जल के राख हो गया अचानक। और बहुत लोग उसमें जूझे हुए थे बुझाने के लिए आग को, लेकिन उतना करने के बावजूद भी थोड़ी थोड़ी आग बुझ पाई। और कुछ ऐसे चीज़ था जिसको हटाएं, जिधर से आग लगना चालू हुआ था उस तरफ से एक अलग अलग करते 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 फिर थोड़ा सा इकट्ठा कर किया गया। उसके बाद फिर जि, जो जिस साइड में आग लगा था उसमें फिर पूरा पानी प्रेशर से डालने लगे। एक सिंटेक्स था बगल में आंगनबाड़ी केंद्र के पास, वहाँ से भी पानी का कनेक्शन लिया गया। उसके बाद फिर मोटर से भी लिया गया था। उसके बाद फिर भीषण आग को बुझाएं, फिर उसको बुझाने में हम लोग का काबू पाए गाइस और सक्षम रहे। और अच्छी तो उसका भी वीडियो हम दिखा रहे हैं कि इस तरह से यहाँ लोग अंधाधुंध लगे हुए हैं इस आग को बुझाने के लिए, ताकि रक्षा होगा। और क्या बोलते हैं यानी जैसे उनका घर में जो पशु हैं उन खाएगी और अच्छी तरह से अपना जीवन यापन कर।
तो गांव के लोग तुरंत इकट्ठा हो गए। और गांव के में ऐसा नहीं होता है कि उसका मदद नहीं करेंगे, उसका नहीं करेंगे, उसका नहीं, सबका मदद किया जाता है। सभी लोग मिलजुल के अचानक किसी का घटना अगर हो जाता है गाइस तो तुरंत सबको मिल जाते हैं। देखिए किस तरह से वीडियो में इन लोग यहाँ सबको लगे हुए हैं गाइस, पूरा ध्यान से देखिए, थोड़े आग लग गया, लग गया, लग गया, पूरा लग गया।
पानी घुरी जाओ।
कहाँ जाओ एखन खाना पीना होल न खो धोल न खियो। जा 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 आगे।
खाली ले रहा मैं तो
मैजिक।
काम करते हैं तो अलगा जला है फुलमनी बापे और मैं जला टुंगरी धरला घुरते घुरते यहाँ।